तेरह दशमलव आठ प्रश्न क्रमांक तीन। ठीक है, इसमें दिया है एक धातु की गेंद है और उस गेंद का घनत्व दिया है ग्राम में, यानी एक घन सेंटीमीटर का वजन आठ दशमलव नौ ग्राम है वजन दिया है। उस गेंद में कितनी धातु लगी है, तो जितनी धातु का आयतन होगा वो क्या होगा, गोले का आयतन, क्योंकि गेंद कैसी है, गोलाकार। और इसकी व्यास दिया है चार दशमलव दो सेंटीमीटर, तो इसकी त्रिज्या होगी दो दशमलव एक सेंटीमीटर। और निकालना है गेंद का द्रव्यमान, यानी गेंद का कुल वजन। तो गेंद का कुल वजन निकालना है, ठीक है। तो पहले तो देखो गेंद में कितना, कितनी धातु लगी है। तो गेंद में लगी धातु का आयतन, गेंद में लगी धातु का आयतन बराबर क्या होगा, गोले का आयतन। गोले का आयतन माने चार बटे तीन पाई आर पे घात तीन। तो यहाँ हम निकालेंगे, इसके नीचे हल कर देंगे उधर साइड में, तो ये आयतन बराबर यहाँ चार बटे तीन बाईस बटे सात, आर का मान कितना होगा दो दशमलव एक इंटू दो दशमलव एक इंटू दो दशमलव एक, ठीक है। अब ये तीन से कट जाएंगे जीरो दशमलव सात, तीन सत्ते इक्कीस, उस सात से ये कट जाएंगे सात एकम सात, ठीक है, जीरो दशमलव एक यानी जी जीरो दशमलव एक वाले, या इनको चाहो तो काटो जीरो दशमलव एक, ठीक है, ये निकल गए। अब बचे आपके कितने इसमें, चार गुणा बाईस गुणा जीरो दशमलव एक गुणा दो दशमलव एक गुणा दो दशमलव एक, इतने आपके ये, इनका चाहो तो गुणा करो या फिर द्रव्यमान के साथ में कर सकते हो, ठीक है। करने हैं तो कर लो। तो इक्कीसम इक्कीसम कितने होंगे, चार सौ इकतालीस, चार सौ इकतालीस होंगे, दशमलव के बाद दो अंक हैं जी होंगे, उसमें एक का गुणा करेंगे दशमलव एक का, तो जो की तो होगा तो तीन अंक हो जाएंगे, तो यहाँ होगा दशमलव चार चार एक, ठीक है। अब बाईस चौको कितने होंगे, अठासी, अठासी का गुणा कर दो इनमें, आठ एकम आठ, आठ चौको बत्तीस की दो हासिल तीन आएंगी, फिर आठ चौको बत्तीस और बत्तीस और तीन पैंतीस, गुणा आठ दो पाँच तीन आठ, हम्म, दस की शून्य हासिल एक, पाँच दो सात और एक आठ, पाँच तीन आठ, तीन की तीन और तीन, दशमलव के बाद तीन, तो अड़तीस दशमलव आठ जीरो आठ। तो यहाँ हुआ आपका अड़तीस दशमलव आठ जीरो आठ ये घन सेंटीमीटर, ठीक है। हम्म, अब निकालना है गेंद का द्रव्यमान। तो गेंद का द्रव्यमान, गेंद का द्रव्यमान बराबर, इसको नाम दे दो भी आयतन, ठीक है। तो गेंद का द्रव्यमान माने कि ये धातु का आयतन और गुणा एक घन सेंटीमीटर में ये ग्राम लगा धातु का घनत्व, तो घनत्व गुणा आयतन, तो क्या होगा आयतन और गुणा घनत्व प्रति घन सेंटीमीटर, घनत्व प्रति सेंटीमीटर घन। तो एक घन, एक घन सेंटीमीटर में कितना घनत्व है, तो इतने आयतन का कितना होगा, गुणा हो जाएगा। तो जी आयतन कितना है अड़तीस दशमलव आठ जीरो आठ और गुणा घनत्व कितना दिया था आठ दशमलव नौ, इनका गुणा कर देंगे आठ दशमलव नौ का, ठीक है। नौ आठ बहत्तर की दो सात आएंगे, नौ आठ बहत्तर की दो हासिल सात, नौ आठ बहत्तर और सात, तो बहत्तर और सात उन्यासी, उन्यासी की नौ हासिल आई सात, ठीक है। फिर नौ आठ बहत्तर की दो, नौ आठ बहत्तर की दो, नौ आठ बहत्तर उन्यासी की नौ हासिल आई सात, और नौ तिया सत्ताईस और सात, तो कितने होंगे चौंतीस गुणा आठ आठ चौंसठ होंगे यहाँ, आठ आठ चौंसठ की चार हासिल छः आएंगी, आठ आठ चौंसठ और छः सत्तर होंगे, हासिल सात आएंगी, आठ तिया चौबीस और चौबीस में सात जुड़ेंगी, कितने इकतीस होंगे। दो सात तीन दस ग्यारह की एक हासिल एक आएगी, छः और तीन नौ होंगे, नौ चार तेरह होंगे, चार एक पाँच होंगे, तीन और एक चार होंगे, तीन की तीन होगी, दशमलव के बाद में चार अंक होंगे। तीन सौ पैंतालीस, हम्म, तीन सौ पैंतालीस दशमलव तीन नौ एक दो, एक दो ग्राम, ग्राम में आया इन्हें चाहो तो किलोग्राम में ही बदल सकते, लेकिन इतना ही कहा तो इतना ही आंसर।